जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ ज्योतिष डॉक्टर sandhyasaxena, उत्तराखंड हरिद्वार से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज आपको बताना है कि गुप्त नवरात्र शुरू हो रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि साल में चार बार गुप्त नव-, नवरात्रि आती है, जिसमें से दो गुप्त नवरात्रि होती है जो साधकों के लिए होती है, जबकि दो जो मेन नवरात्रि होती है वो ग्रस्तों के लिए भी होती है। चैत्र की नवरात्रि अप्रैल में आती है, शरदीय नवरात्रि अक्टूबर में आती है जब रावण जलता है, आपको पता ही है, दशहरे का त्यौहार होता है। लेकिन इसके अलावा जनवरी के महीने में गुप्त नवरात्रि चलती है और जुलाई या जून के लास्ट में भी गुप्त नवरात्रि आती है। तो कल जो है सुबह लगभग साढ़े दस बजे अमावस खत्म हो जाएगी और उसके तुरंत बाद प्रतिपदा लगेगी, जो कि चल के परसों यानी कि सोमवार को सुबह ग्यारह बजे तक लगेगी। तो आप ये कह सकते हैं कि चूँकि उदया तिथि से हमेशा नवरात्रि होती है तो उसके हिसाब से आपकी नवरात्रि परसों पड़ेगी, यानी कि सोमवार को पड़ेगी, यानी कि उन्नीस जून को पड़ेगी। अगर आप कल के हिसाब से रखोगे तो कल सुबह अठारह, कल अठारह तारीख को सुबह लगभग साढ़े दस बजे जून लगेगा शरद पहला नवरात्र, लेकिन हमेशा उदया तिथि होती है तो कल तो आप चाहो तो पूरे दिन अमावस कर सकते हैं और आज भी अमावस चल रही है इस समय रात के समय, और अमावस का त्यौहार रात्रि का ही होता है बेसिकली, आपको पता है। और कल आपको, यदि आप कल अमावस, कल आपको अमावस ही माननी चाहिए, लेकिन परसों जब उन्नीस तारीख आएगी तो उन्नीस तारीख को सुबह लगभग साढ़े ग्यारह बजे तक पहला नवरात्र चल रहा होगा, क्योंकि वो कल से लगेगा, तो कल सुबह दस बजे लगेगा, तो अगले दिन सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक पहला नवरात्र रहेगा। अब ऐसा क्या है कि मैं अब नवरात्र पे आपको जोर दे रही हूँ, तो गुप्त नवरात्र सभी तरह के लोगों को तंत्र मंत्र ज्योतिष पूजा पाठ अनुष्ठान के लिए खास होते हैं। अब उसको आप ऐसे समझ लीजिए कि जितने भी बड़े-बड़े साधु हैं, संन्यासी हैं, या किसी को खास देवी या देवता पे अगर अपनी पकड़ बनानी हो, मजबूती करनी हो, अगर आप चाहते हैं कि कोई खास देवी या देवता आपके फेवर में हो जाए, आपकी बात को सुने, आपकी बात को माने, तो ऐसे में गुप्त नवरात्र ही खास होते हैं। आपको समझ में आ गया? तो ये जो गुप्त नवरात्र है ये अब जो आ रहे हैं, इसमें आप देवी के ज़्यादा से ज़्यादा पूजा पाठ कर सकते हैं, देवी के बहुत सारे जितने ज़्यादा आप अनुष्ठान कर सकते हैं, देवी के आप अनुष्ठान कीजिए, देवी को याद कीजिए, देवी की जितनी ज़्यादा आप पूजा कर सकते हैं आप पूजा करेंगे, जितना आप करना चाहें उतना कीजिए, ये आपको फलता है। विशेष प्रयोग के रूप में अगर आप में से कोई इसके व्रत करना चाहे तो व्रत भी कर सकता है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप व्रत नहीं करना चाहते हैं तो आप सुबह आप किसी देवी के मंदिर में जाके प्रसाद चढ़ा दीजिए, आप अपने घर में प्रसाद रख लीजिए।
मगर ज़्यादा से ज़्यादा माता दुर्गा का या माता काली का, माता बगला, जिसको भी आप मानते हो, उनकी पूजा कीजिए। अगर आप दस महाविद्या में किसी खास देवी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो दस महाविद्या की पूजा भी आप कर सकते हो। जैसे कि आपको माता कामाख्या को प्रसन्न करना है, वशीकरण की देवी होती है तो आप माता कामाख्या के मंत्रों का जाप कर सकते हो। अगर आपको भगवान गणेश को प्रसन्न करना हो या माँ भगवान विष्णु को प्रसन्न करना हो, मतलब आपकी जो भी इच्छा हो, जिस देवी देवता को भी आप मानते हैं, जिसमें भी आपकी प्रतिष्ठा है, निष्ठा है, आपको जिसके अंदर ज़्यादा श्रद्धा हो, आप उस देवता के लिए प्रेयर कर सकते हैं। और उसके तुरंत बाद जैसे ही ये पूरे होते हैं, आपको पता है कि पाँच या छः तारीख से सावन भी लग जाएगा जुलाई में, तो आपको यहाँ नवरात्र खत्म होगा और वहाँ पे आपका सावन का महीना शुरू हो जाएगा। तो आप कोई भी पूजा पाठ अपने चाहने वाले के लिए, अपने प्रेमी के लिए, अपने दोस्त के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए कर सकते हैं। ऐसे के खास में यदि आप में से कोई व्यक्ति अपने रिलेशनशिप को लेके बहुत दिनों से परेशान था, क्योंकि मेरे पास तो ऐसे और कि लोगों के मैसेज इसमें से लेडीज़ बहुत होती हैं कि पति शादी करने के बाद किसी दूसरी औरत के साथ फिर रहा है या आ, मेरा पति मुझसे तलाक लेना चाहता है, ऐसे भी लोग होते हैं। ये दोनों ही कारणों से जो लेडीज़ आती हैं, जो लोग आते हैं, इसके अलावा जो लड़कियां आती हैं कि मेरे दोस्त जो है पिछले पाँच साल से, चार साल से, तीन साल से रिलेशनशिप में था, फिजिकल कांटेक्ट भी हो चुके थे और सब कुछ था, कमिटमेंट भी दिया था शादी के लिए, अब कहता है कि जी मेरे तो घर वाले नहीं मान रहे, मैं शादी नहीं करूँगा। तो ऐसी लड़कियां जिनको प्यार में, सच्चे प्यार में धोखा मिला हो, जिनका शारीरिक शोषण हो चुका हो, या ऐसी फीमेल्स जिनकी शादी के नाम पे धोखा हुआ, अब पति किसी और साथ पहले से ही फिर रहा था और अब उसके चरित्र के बारे में आपको पता चलता है। और इसमें पुरुष ही नहीं, स्त्रियां भी ऐसा करती हैं कि मेरे पास लड़कों के बहुत मैसेज आते हैं, आदमियों के भी बहुत सारे मैसेज आते हैं जो मुझसे कहते हैं कि माँ मेरी बीवी बिना किसी रीज़न के घर से चली गई है, वो वापस नहीं आ रही है, अपने घर बैठ गई है। मैं ऐसे बहुत से लड़कों को जानती हूँ जिनकी पत्नियों ने उनको धोखा दिया, उनका पहले से ही शादी से पहले से ही किसी पुरुष के साथ संबंध था, अपने लव कलाज के चक्कर में शादी कर ली और अब कहती हैं कि हमें तलाक दो, हमें तुम्हारे साथ नहीं रहना, और आरोप लगा देती हैं कि जी इसका तो चक्कर चल रहा है या ये मुझे दहेज के लिए परेशान कर रहा है। ऐसे ऐसे यदा कदा इस तरह के केसेस भी बहुत सारे आते हैं। तो ऐसा कोई भी काम हो जिसमें आप अपने जीवन साथी को लेके या अपने लव रिलेशनशिप को लेके अगर आप दुखी हैं, परेशान हैं, और ऐसे में अगर आप इस नव दुर्गा के टाइम पे, ये जो नवरात्र आ रही हैं, ये जो गुप्त नवरात्रि आ रही हैं, इसमें अगर आप कोई उपाय करना चाहते हैं, कोई निष्ठा, कोई संकल्प लेके करना चाहते हैं, तो मैं आपको उपाय एक ही दूंगी, अगर कर सको तो, जो मुझे नहीं पता आप लोग कर पाओगे नहीं कर पाओगे। यदि सच में किसी से आपको बहुत प्यार है, चाहे वो आपकी पत्नी हो, पति हो, boyfriend हो, girlfriend हो, जिसने भी आपको धोखा दिया हो, रुलाया हो, सच्चा रिलेशनशिप की बात हो रही है, ऐसे में अगर ऐसे साथी को आप वापस पाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपका साथी जो है मान जाए, आपको रुलाए ना, तो गुप्त नवरात्र में दस महाविद्या में आप एक प्रयोग करना चाहें तो कर लीजिएगा। और वो बहुत ही प्यारा, बहुत ही छोटा सा प्रयोग है। आपको सिर्फ इतना करना है कि एक नारियल जो जटा वाला होता है ना, मैं आपको दो तीन ऑप्शन दूंगी, आपको चूज कर लेना, आपको जो सबसे आसान लगे उसको कर लेना। सबसे पहले ऑप्शन के रूप में मैं बताऊंगी कि एक जटा वाला नारियल लेना, जटा नारियल जो आता है आ, माता देवी को चढ़ता है, जटा नारियल ले लो आप। और उस जटा नारियल को लेने के बाद आपको क्या करना है, आ, ये जो ऑरेंज वाला जो सिंदूर होता है उसमें थोड़ा सा चमेली का तेल मिला लीजिएगा और उसमें उसको नारियल को उससे रंग देना है, बढ़िया पूरी बढ़िया तरीके से रंग दीजिएगा। फिर आप एक लाल रंग का कोई कपड़ा लीजिएगा, उसमें इस नारियल को लपेट दीजिएगा। अब आप इसे अपने घर के मंदिर में रख सकते हैं अगर रख सके तो, और अगर आपको लगता है कि घर वाले चैचे पूपू करेंगे तो फिर आपको क्या करना है, फिर आप इसको अपनी, जैसे आपके पास कोई अलमीरा है, आपके पास कोई ऐसी कबर्ड है जिसको आप साफ़ सुथरा करके रख सकते हैं, तो आप उसको वहाँ पे भी साफ़ सुथरा करके रख सकते हैं। अगर आप मेरी वीडियो आज देख रहे हैं तो आप तो इस प्रयोग को अभी कल या परसों लगा लोगे, लेकिन इत्तेफाकन अगर आप मेरे वीडियो को जब देखते हैं और विगत नवरात्रों के कई सारा टाइम जा चुका है, तो फिर आप शुक्रवार से स्टार्ट करके शुक्रवार, शनिवार, इतवार, सोम और मंगलवार, शुक्रवार को स्टार्ट कर कर मंगलवार तक कर लेना, या एक शुक्रवार से स्टार्ट करके अगले शुक्रवार तक इसको पूरा कर सकते हो, क्योंकि देवी के दिन शुक्रवार होते हैं। तो आपको करना क्या है, बस आपको नारियल लेना है, उस पर कलर करके और उसके बाद उसको लाल रंग के कपड़े में लपेट के अपनी अलमीरा में लगा दो। अलमीरा में लगा सकते हो तो आप अपने मंदिर में रख सकते हो, और धूप दिया जो भी आप कर सकते हैं वो करने के बाद बस आपको जब भी टाइम मिलता है, सुबह दोपहर शाम रात में, जब भी आपके पास टाइम हो, बस आपको बैठ जाना है, बहुत ही आराम से बैठकर माता का ध्यान करना है। आपको चूज़ करना है, आप दुर्गा जी की पूजा करना चाहते हैं, माता कामाख्या की पूजा करना चाहते हैं, माँ कालिका की पूजा करना चाहते हैं, या माँ बगलामुखी की पूजा करना चाहते हैं, या छिन्नमस्ता माता की पूजा करना चाहते हैं, षोडशी माता की पूजा करना चाहते हैं, मुझे नहीं पता। आपको जिस देवी की भी पूजा करनी है, जिसको भी आप मानते हो दिल से, आप उस जैसे लक्ष्मी जी की पूजा करनी है तो आप लक्ष्मी जी का बीज मंत्र लेके, लेकिन आपकी जो निष्ठा है, जो आपकी इच्छा है कि आप किस देवी से अपनी इच्छा पूरा करवाना चाहते हैं। जैसे आपने अपने boyfriend या अपने पति के लिए, पत्नी के लिए, गर्लफ्रेंड के लिए आपने मान के चलते हैं माता कालिका की पूजा की, तो ओम, तो काली माँ के जो मंत्रास हैं या काली माँ का जो कवच है आप उसको पढ़ोगे। इसी तरीके से यदि आप माता बगला की करना चाहते हो तो माता बगलामुखी की पूजा उठाओगे, दुर्गा जी की करना चाहते हो तो दुर्गा जी की पूजा उठाओगे। आपको संकल्प लेके कि मैं माता रानी इस फला फला काम के लिए ही आपकी पूजा कर रही हूँ या कर रहा हूँ।
और मेरा काम पूरा हो जाए। मैंने पहले ही कहा मैं आपको बहुत सारे ऑप्शंस देने वाली हूँ। अगर आप इस तरह से पूजा करना चाहते हैं कि आप नारियल को लपेट के रख देते हो और फिर आप धीरे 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 उसमें पूजा कर रहे हो, तो आपको गुप्त नवरात्र शुरू हो गएंगे। आप इसको परसों से लगाना, क्योंकि परसों उदया तिथि की होगी, तो आप सुबह सुबह नहा धोकर आप अपने घर में नारियल लपेट के रख लीजिए और फिर आपको उसको पूजा कर लेना। लेकिन किसी कारण से अगर आप शाम से पूजा लगाना चाहते हैं तो आप कल शाम से ही लगा लेना, फिर आप कल शाम को ही अपने लगाकर आप पूजा स्टार्ट कर देना। नौ दिन आपको पूरी पूजा करनी है। जब आपका पूरा नौ दिन की पूजा का प्रोसेस हो जाएगा तो इस नारियल को कपड़े के साथ ही चलते पानी में बहा देना, पहला ऑप्शन, या भगवान शंकर के ऊपर चढ़ा देना दूसरा ऑप्शन, या फिर माता दुर्गा के किसी भी रूप में उनके मंदिर में चढ़ा देना। तो पहला तो मैंने आपको ये उपाय बताया। इस उपाय को करने से आपका जीवन साथी, आपका प्रेमी, आपकी प्रेमिका, जो भी आपको दुखी कर रहा है, जिसकी वजह से भी आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, दुखी हैं, और जो भी आपको जिसकी वजह से भी आप इतना निराश हो गए हैं कि आपको लगता है कि पता नहीं मेरी ज़िंदगी का ये कलेश कब ख़त्म होगा, वो ठीक हो जाएगा। अब हम एक दूसरे ऑप्शन पे आते हैं। जब आप मुझसे कहोगे कि माँ मैं अपने घर में इस तरह का कोई बवाल नहीं कर सकती, क्योंकि मेरे को ऐसे बहुत से बच्चे मैसेज करते हैं जो कहते हैं कि अगर हमने घर में कुछ भी रखा तो घर में तो कांड ही हो जाएगा। तो अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं और आप मुझसे ये कहोगे कि हम तो कुछ नहीं कर सकते माँ, और हम अगर कुछ भी करेंगे तो हमारे घर में तो कांड हो जाएगा, तो ऐसे में आपको क्या करना है? तो ऐसे में आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको जिस देवी देवता की भी आपको पूजा करनी है, जैसे आपको गणेश जी करनी है, काली की करनी है, दुर्गा जी की करनी है, पहले तो आप दिमाग में टिका लेना कि आपको आपको सबसे ज़्यादा किस में प्यार है, आपको सबसे ज़्यादा किस में प्रीति है, आपको सबसे ज़्यादा किसके अंदर आपको रुचि है, उस देवता को पहले आपको उठा लेना है दिमाग में। जब आप उस देवता को उठा लोगे तो आपको कुछ नहीं करना है, आप सिर्फ एक धूप लगाकर आएंगे कहाँ, आपके एरिया में सुबह के टाइम कोई भी मंदिर हो वहाँ पे जाकर यही जो नारियल है, मैंने आपको बताया था ना, यही नारियल आपको जो लाल कपड़े में अपने लाल रंग से रंग कर लाल कपड़े में बांध के आप यही नारियल आप किसी मंदिर में जाकर पहले रखाओगे और वहाँ पे बैठकर आपको उस दिन जो भी पूजा करनी है, जिस मंत्र को करना है, आप उसको कर लेना पहले दिन, और उसके बाद वहाँ से बोल के आना कि मैं अपने घर पे करूँगा, मैं यहाँ नहीं कर सकता, वो वहीं छोड़ देना और फिर अपने घर में आकर आप नौ दिन लगातार करोगे। लेकिन जब आपके नौ दिन की पूजा पूरी हो जाएगी, कि नवरात्र नौ दिन के होते हैं, तो आप थोड़ा सा मिश्री, मिश्री तो समझते हो ना, मीठा मीठा जो होता है, या कुछ भी मिठाई या कोई भी मीठी चीज़ जो है, छोटी छोटी कंजिकाओं को आपको बांटना है। ये ज़रूर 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 से कर देना। और जो लोग नारियल को बहाएंगे या कहीं रख के आएंगे पहले वाले ऑप्शन में, उनको भी अपनी कंजिकाओं को ज़रूर कुछ ना कुछ मीठा खिला देना है। आप कुछ भी खिला दो, टॉफ़ी दे दो, चॉकलेट दे दो, कुछ भी। और आप चाहो तो उसमें थोड़ा सा कुछ जैसे होता है कोई टॉय वगैरह भी दे सकते हो, जैसा आपको सही लगे, जो आपकी पॉकेट अलाउ करे वैसा कर लीजिएगा। दोनों में से आपको जो सही लगे, चाहे तो आप मंदिर में रख कर फिर अपने घर में करो या आप अपने घर में ही करो, जैसा आपको ठीक लगे वैसा करिएगा, लेकिन इसको करिएगा ज़रूर। अगर किसी कारण से किसी बंदी को, मतलब किसी लड़की को या किसी मैडम को या किसी मतलब कोई दिक्कत है, पीरियड्स का ही प्रॉब्लम है, तो अगर आप जैसे कि कल लग रहा, सोमवार को लगेगा, अब सोमवार को नहीं कर पाए लेकिन नौ दिन तो है, तो आप शुक्र शनि इतवार सोम मंगलवार कर लेना। शुक्र शनि इतवार सोम मंगलवार कर लेना। कब? अगर आप किसी को सर्कल का प्रॉब्लम हो। और अगर मान जाए कोई ऐसी लड़की है जो बीमार है, जिसको पूरा महीना ही ख़राब हो जाता है, कभी कभी लड़कियों को सात सात दिन की प्रॉब्लम रहती है, तो ऐसी लड़कियाँ क्या करेंगी, ऐसी लड़कियाँ अपना नारियल को सिंपल एक नारियल लेके चुन्नी में लपेट के किसी भी पंडित से या किसी घर के व्यक्ति से कुछ भी बोलकर बस माता की चौकी पे या गणेश जी पे या हनुमान जी पे या शंकर जी की पिंडी पे रखवा देंगे। और जब रखवा दोगे तो उसके बाद कुछ नहीं करना है, अपने घर में बैठकर सोफे पे बैठ के आराम से जिस देवी देवता को अभी आपने याद करके नारियल चढ़वाया है उसके नाम से अपने जीवन साथी के लिए, अपने प्यार के लिए, अपनी पत्नी जो भी है उसके लिए आप एक जगह बैठ के सोफे पे भी कर सकते हो। बस आपको पूजा का कोई सामान नहीं छूना है जब तक आप शुद्धि में नहीं आ जाते। एक और तरीका, अगर कुछ लोग ट्रैवलिंग कर रहे हो, क्योंकि आजकल तो जून चल रहा है तो कुछ सारे बहुत सारे लोग तो बाहर भी घूम रहे होंगे, ऐसे लोग अगर मेरा वीडियो देखकर ये प्रयोग करना चाहें तो क्या करेंगे, तो आप भी यही करोगे कि नारियल बांध के किसी मंदिर में चढ़ा दोगे, कलर करके चढ़ा दो तो बहुत अच्छी बात है, जैसे कलर करना बताया है। लेकिन अगर आप चढ़ा पाए कलर करके तो बहुत अच्छी बात है, नहीं चढ़ा पाए कलर करके तो सिंपल लाल रंग के कपड़े में या चुन्नी में लपेट के चढ़वा दीजिएगा। जब आप चढ़वा देंगे तो आप जहाँ कहीं भी हैं, यात्रा पे हैं, तो आपको जिसको भी पूजा करना है कम से कम दस पंद्रह मिनट बीस मिनट ध्यान अवस्था में ऐसे अपने मंत्रों को पूजा को आप करते रहोगे। कोई धूप दीप मत चलाओ, अपने फर्स्ट डे तो कर दिया ना, भगवान को ही पता है आप यात्रा पे हैं, ठीक है। आप इस प्रयोग को कर लीजिएगा, कुछ समझ में ना आए तो व्हाट्सअप कर देना, eight one two six four seven six three double nine मेरा व्हाट्सअप नंबर है। एक मैडम है, वो आज बहुत गुस्सा कर रही थी, कह रही थी कि सबको बोलती है कि मुझसे बात कर लो अगर कुछ पूछना हो, अब हम पूछ रहे हैं तो बता नहीं रही है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि <laughs> मैं क्या करूँ, मैं अकेली संध्या हूँ और कोई है भी नहीं न, मैसेज बहुत आते हैं। अब मैं ही आपको बोलूँ कि आपके मोबाइल पे मैसेज आ रहे हैं, ज़रा पढ़ लो, तो आप दो पढ़ लोगे, छः पढ़ लोगे, सत्तर सत्रह पढ़ लोगे, हो सकता है आप पच्चीस पढ़ लो, सौ पढ़ लो, बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है तो चलो अपने चार सौ मैसेज भी पढ़ डाले, पर उससे ज़्यादा नहीं पढ़ सकते आप। हमारे को पाँच पाँच छः छः हज़ार मैसेज आते हैं डेली में, तो हम जितना पढ़ सकते हैं हम उतना पढ़ लेते हैं, और जितना छूटते हैं फिर वो आगे के लिए चले जाते हैं। और पीछे का डेटा भी डिलीट मारना पड़ता है, क्योंकि फ़ोन जो है आप कितना भी अच्छा फ़ोन कर लो, फेल हो जाता है। समझ रहे हैं आप? कोई मतलब कोई लिमिट ही नहीं है, हमारे पास इतने मैसेज आते हैं। तो इसलिए हम आपको कहते हैं कि आपने अगर कोई मैसेज छोड़ा है तो भैया थोड़ा वेट कर लो, अपने नंबर का वेट करो, क्योंकि आंसर तो मैं सबको दूंगी, ये तो मेरा पक्का है, चाहे लेट दूँ पर आंसर मैं सबको देती हूँ। दूसरी बात है, जो चीज़ मुझे समझ में आती है मैं उसको हाँ बोल दूँगी कि तुम्हारा काम हो जाएगा, लेकिन अगर किसी चीज़ को मैंने ना बोल दिया कि तुम कुछ कर लो तुम्हारा काम नहीं होगा, तो ये भी गारंटी कि फिर वो काम नहीं होगा, क्योंकि मैं हमेशा थर्ड आई से देखती हूँ और थर्ड आई से मुझे बिल्कुल क्लियर दिखती हैं चीज़ें। भगवान की कृपा है, जब भी मैं किसी व्यक्ति पे ध्यान लगाती हूँ तो थर्ड आई से जब देखती हूँ तो मुझे उसका सब पता चल जाता है, पीछे का, उससे पहले का। जैसे आज एक लड़का है, वो बहुत बीमार है, छोटा सा, उसकी माँ ने पूछा कि इतनी छोटा बच्चा उसका बीमार कैसे है, दस ग्यारह साल का। तो मैंने उसकी, उसने, उसने जैसे ही बताया कि उसका बच्चा तीन साल की उम्र से बीमार है, तो मैंने छूटते ही कहा, मैंने कहा मैडम आपके जो परिवार यानी कि आपके पिता का परिवार, यानी कि मैडम आपका, आपके परिवार में कोई ऐसी लेडी है जिसके बच्चा पैदा हो रहा हो और उसको वो बहुत परेशान हुई हो। तो उन्होंने कहा कि हाँ, मेरे पिता जो हैं उनकी जो पहली पत्नी थी वो बच्चे को जन्म देने के बाद उसकी मृत्यु हो गई थी। तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा वही कुछ कलेश है जो आपके घर में इस बच्चे के रूप में आया है। तब उसने बोला आप सही बोल रही हैं, क्योंकि जो उसका खुद का भाई है उसके बच्चे नहीं है, और जो उसका बच्चा हुआ वो भी। तो इस तरह से चीज़ें काम करती हैं और इसीलिए मैं आप लोगों से कहती हूँ कि चीज़ें तो होती हैं। और मैंने उसको रीडिंग करके जैसे जैसे जो बताया था वो हंड्रेड टेन परसेंट सही है। तो विश्वास रखो, विश्वास से बहुत ताकत है, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन रीडिंग तो मैं सबकी कर लेती हूँ। और जल्दबाजी जो करते हैं उनको फिर हम अटेंड नहीं करते हैं। आराम से देखिए, मैं भी इंसान हूँ, दस हाथ वाली दुर्गा जी तो हूँ नहीं, तो जैसे जैसे नंबर आएगा वैसे हम पढ़ लेते हैं, जितना पढ़ सकते हैं उतना पढ़ डालते हैं सबका। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई समस्या है तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, फिर से बोलूँगी, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। यूट्यूब पे मेरे तीन चैनल हैं, सबको फॉलो कीजिए। और मैं तो कहती हूँ मेरे इतने सारे वीडियो, इतने बढ़िया बढ़िया छोटे बड़े वीडियो हैं, और अब तो मैं बहुत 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 सारे डालती हूँ शॉर्ट्स, तो आप शॉर्ट्स देखिए, आपका तब भी काम हो जाएगा। और जब भी आपको कोई परेशानी हो तो मैं फिर भी कहूँगी कि भगवान भी कभी-कभी अपनी यूनिवर्स को चेंज करता है हमारे लिए। विश्वास में बहुत ताकत है। जब पत्थर पे निशान पड़ सकते हैं रस्सी के, जो कुएं की रस्सी होती है, जब सावित्री सत्यवान को खींच के वापस ला सकती है, तो अगर आप किसी चीज़ के पीछे पड़ जाओ ना तो मेरी प्रेडिक्शन भी फेल हो सकती है, याद रखना।
क्योंकि सबसे ऊपर परमपिता परमेश्वर गणेश जी हैं, शंकर जी हैं, उनकी इच्छा होगी तो सारे काम बनेंगे। तो इसलिए दृढ़ता के साथ आप मेरे छोटे बड़े सारे उपाय करो, यूट्यूब देख देख के जितना कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में लिखो हे भगवान श्री करती आपका धन्यवाद है, कृपा से हमारा काम हो गया। पॉजिटिव लिखो, क्योंकि भगवान भी चेक करते हैं कि इसको हम पे विश्वास कितना है, और जहाँ विश्वास होगा वहीं जीत होगी। जिन लोगों को भी बगलामुखी माँ की पूजा भेजी गई है, जिन लोगों ने माँ बगलामुखी की किट मंगाई थी या पूजा लगवाई थी, प्लीज़ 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 आप सबसे रिक्वेस्ट है, इस पूरे के पूरे नवरात्र में मैंने जो आपको बगलामुखी माँ का जो एक मंत्र दिया हुआ है, उस मंत्र को आप जितना ज़्यादा कर सकते हो उतना कर लीजिएगा। और अगर किसी को समझ में ना आ रहा हो तो वो मुझसे पूछ लेना। जिन लोगों ने भी पूजा लगवाई थी अभी तक या किसी ने किट वगैरह मंगाई हो, चौकी मंगाई हो बगलामुखी की, तो प्लीज़ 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 आप पूछ लेना, पर चूकना नहीं है, ठीक है। और हम भी अपने नंबरों में चेक कर लेंगे, जिन जिन को हमने भेजा था हम उनको बता देंगे। लेकिन आपको जो भी पूजा बताई गई थी इस गुप्त नवरात्र में माता बगलामुखी की पूजा बढ़ा देना, आपका काम हंड्रेड परसेंट होगा। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें। आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो। हर हर महादेव।